आज हम लोग बनाने वाले है चिक्कन बिर्यानी विद वेरी सिंपल स्टेस्ट तो इस चिक्कन बिर्यानी को बनाने के लिए मेने लिया है आधा किलो बास्तमती चावल और आधा किलो चिक्कन पहले एक बावल में हम लोग चिक्कन लेंगे और उसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसाइब एक चमच हल्दी एक चमच लाल मिर्च पावडर और चार चमच दही लेंगे दही से चिक्कन अच्छे सरा तेंडर हो जाता है और अब इसको अच्छे तरह मिक्स कर लेंगे अब इसमें दो चमच कुकिंग गॉयल डालके अच्छे तरह मिक्स कर लेंगे और आधा गंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख देंगे हमारा सेकंड मेरी नसन के लिए हमें चाहिए एक चमच पिरियानी मसाला दो चमच अद्रग लेंसुन का फेस्ट एक बड़ा टमाटर कटा हुआ थोड़ा सा ग्रिन चिली फ्राइड अनियन पुदीना का पत्ता और धनिया पत्ता आप चाहों तो एक सासारी चीजे डाल सकत हो पर मैं यहां पर टू स्टेप्स की हों ताकि चिकन में अच्छे सा फ्लेवर आ सके तो आप बढ़ते हैं हमारे सेकंड स्टेप की और इसमें डालेंगे अध्रिक लेसुन का पेश्ट टमाटो बिरियानी मसाला पुदीना पत्ता देनिया पत्ता ग्रीन चिली अब डालेंगे थोड़ा सा फ्राइड ओनियोन अब इसको अच्छे तरह मेरिनेट करके आधा गंटा के लिए फ्रे फ्रीजिडेटर में रख लेंगे यहां पर मैं आधा किलो रख बासमती चावल ले हूँ इसमें पानी डालके 15 मिनिट तर भीगो के रख लेना है अब हमारा पानी गरम हो चुका है इसमें डालेंगे घी थोड़ा नमक और जो खड़ा मसाला रखेते उसको भी डालेंगे अब डालेंगे चावल यहां पर हमारा चावल रेटी हो चुका है आपको ध्यान देना चाहिए चावल 80% कुक होना चाहिए अब हमारा चिकन को भून लेते हैं तो प्यान में लेंगे चाच चमच कुकिंग ओयल और हमारा होल मसाला डाल लेंगे अब डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर ताकि चिकन में अच्छा सा कलर आ जाए तो अब चिकन के पीसिश डालेंगे और धीमी आज में 15-20 मिनित कर खूकिंग कर लेंगे तो यहां पर हमारा चिकन जो है रेडी हो चुका है फाइने स्टीप में हम लोग बिर्यानी का लेयर बनाएंगे उसके लिए पहले देंगे 50% चिकन उसके उपर 50% राइस फिर सेम स्टेप्स रिफिट करेंगे हर लेयर के ऊपर डालेंगे पूदीना, धनिया, फ्राइड अनियन, बिर्यानी मसाला, अंगी उसमें आठ करेंगे केसर, दूद और गुलाब जल का मिक्स्चर जो मैंने पहले से बना के रखी थी और उसमें थोड़ा सा कलर राइस डालेंगे फर गिविंग दब बिर्यानी डिफरेंट टेक्चर प्राइस प्राइस अब आलूमीनियम फोयल से अच्छे से प्याक कर लेंगे और धीमियान से पंद्रा से पीस मिनिट रख लेंगे प्राइस इसे के साथ आपका चिकन बिर्यानी रिटी हो चुका है और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना बोले